वैसे guys I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar Army. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। बड़ी शानदार और बहुत प्यारी बात यहाँ पर बोली गई है A P J Abdul Kalam sir ji के द्वारा। बोला गया there is no greater power in heaven और earth than the commitment to a dream. यानी कि जो आप लोगों का एक ड्रीम को लेकर आप लोगों का कमिटमेंट है, उसके अलावा अगर आप लोग चाहे स्वर्ग में चले जाएं, चाहे आप लोग धरती पर रहें, कोई भी इससे ज्यादा ग्रेटर पावर नहीं है। अगर एक बार आप लोगों ने अपने ड्रीम के लिए अपने आप को एक सही डायरेक्शन में लगाना स्टार्ट कर दिया, और ये रियलिटी भी है। आप लोगों ने देखा होगा जब आप लोगों को कोई एग्जाम रहता है उस टाइम पर आप लोगों के अंदर क्या जोश रहता है पढ़ने के लिए। जब पास में कोई एग्जाम रहता है आप लोग बैठकर पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह अठारह अठारह घंटे पढ़ देते हैं आराम से कि हाँ यार सिलेबस कवर करना है, एग्जाम पास में आ रहा है। पर लेकिन जैसे ही एग्जाम जाता है तुरंत आप लोगों ने अपना रवैया देखा होगा कैसा हो जाता है। तो ये चीजें निकल कर आती हैं कमिटमेंट से किसी चीज को लेकर। तो जिंदगी में इसीलिए कहा जाता है हमेशा कोई ना कोई कमिटमेंट होना चाहिए ताकि आप लोग अपनी एनर्जी को इफेक्टिवली यूटिलाइज कर सको। तो ये बात यहाँ पर A P J Abdul Kalam sir ji से बेहतर और कौन इस तरीके से चीजों को आप लोगों को बोल सकता है। The most committed person on the planet. अगर देखा जाए तो अगर एक तरीके से कि अपने जो गोल को लेकर इतने कमिटेड थे, ये माना जाता है कि जब इनकी शादी हो रही थी तो इनके माइंड से निकल गया, ठीक है, कि एक तरीके से एक एंगेजमेंट वगैरह भी होनी है। तो पर्सन जो है इतना कमिटमेंट अगर नॉर्मली देखा जाए, आज के लोगों को देखो जब शादी की बात आती है किस तरीके से क्या क्या चीजें चलती हैं, पर लेकिन यहाँ पर कुछ और ही केस था। तो इस तरीके से कमिटमेंट के बारे में अगर ये बात बोली जाए तो यार ये इसमें एक एक तरीके से एक ऐसी बात होगी कि ये हमेशा अपनी चीज को लेकर इतने कमिटमेंट रहे। तो पंद्रह अक्टूबर को जो है वो इनकी बर्थ एनिवर्सरी है और ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई को इनकी डेथ एनिवर्सरी है, जो कि काफी शानदार तरीके से हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। एक सबसे ज्यादा नहीं, सबसे ज्यादा एक beloved president president of India जो बने थे, तो एक तरीके से आज तक शायद ही कोई प्रेसिडेंट ऐसा बना होगा जिस तरीके से इनके द्वारा अपनी पोस्ट को उस तरीके से मतलब एक गरिमा पर लेकर गए। तो ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट के हिसाब से ही काम करें, तो बहुत ही शानदार टेन्योर इनका उस टाइम पर रहा, ठीक है। आप लोगों को ये बताना है कौन से नंबर के ये प्रेसिडेंट थे। चलिए देखता हूँ किस किस को पता है, ठीक है। आइए अब आगे चलते हैं, काफी कुछ डिस्कस करेंगे आज के इस डिस्कशन में। काफी प्यारा ये डिस्कशन होने वाला है। अगर लगे आप लोगों को कि डिस्कशन सुनने के बाद में इसकी पी डी एफ होनी चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर आप लोग इसको डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम पर सारी चीजें आप लोगों को इकट्ठी मिल जाती है। यहाँ पर जब आप लोग टेलीग्राम पर जाएंगे, यहाँ पर पी डी एफ वगैरह जो भी चीजें मैं पोस्ट करता हूँ सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। तो इसको आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना। एक लाख तैंतालीस हजार के करीब मेंबर जुड़े हुए हैं, आप लोगों को भी इससे जरूर फायदा होगा। अगर कोई भी चीजें होती हैं वो यहाँ पर आप लोगों को एक जगह इकट्ठी मिल जाती हैं। और रेगुलर दो वीडियो अगर आप लोग ये देख पाते हैं तो रेगुलर पूरा करंट अफेयर जो है वो आप लोग अपने हिसाब से, इवन स्टेटिक पोर्शन भी मैं बोलूंगा यहाँ पर बहुत सारा बैकग्राउंड में आप लोगों का कवर हो जाता है। तो इन दो वीडियो को लाइफ का पार्ट कम से कम तब तक बना लीजिए जब तक आप लोग का एग्जाम क्लियर होता है। उसके बाद में भले ही मत देखना आप लोग, उसके बाद में आप लोग डिसाइड कर लेना देखना है नहीं देखना है, पर तब तक आप लोग इनको जरूर देखिए, ठीक है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि क्या क्या आज हम लोग को डिस्कस करना है, एक ओवरव्यू उसका ले लेते हैं, इसके बाद में फिर लेक्चर के अंदर चलेंगे हम लोग, ठीक है। तो टकटकी लगाकर आप लोग ये लेक्चर देखना है।
जिसके चलते आप लोग लंबे समय तक चीज़ों को याद रख पाए। एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ लगी, नॉर्मली ऐसी चीज़ मैंने नहीं देखी है। नॉर्मली ये देखते हैं कि जो पर्टिकुलर पर्सन जो है वो आता है किस पर, यूट्यूब पर, ठीक है। तो फिर यूट्यूब पर मैं बताता हूँ कि टेलीग्राम है, यहाँ से जाकर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। तो पर्टिकुलर पर्सन टेलीग्राम पर जाता है। पहली बार मेरे पास में कोई ऐसा मैसेज आया जिसने बोला कि सर मैं ऑलरेडी टेलीग्राम पर ज्वाइन किया हूँ और वहाँ से मुझे पता चला कि आपका यूट्यूब चैनल भी है, ठीक है। तो ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ लगी मुझे, मतलब एक तरीके से कि इनको नहीं पता था कि यूट्यूब चैनल है यहाँ पर इस नाम का कोई। ये टेलीग्राम पर किसी ने कुछ शेयर किया तो टेलीग्राम के थ्रू इन टेलीग्राम पर पहुंचे और यहाँ पर फिर उसके थ्रू ये यूट्यूब पर आए, ठीक है। तो है ना थोड़ा डिफरेंट। <laughs> पहली बार कोई ऐसा मैसेज मुझे देखने को मिला। क्या आप में से कोई ऐसा है जिसको इस तरीके से आप लोग मतलब पहले टेलीग्राम पर आए फिर यूट्यूब पर आए? वरना मैक्सिमम केस आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यूट्यूब से टेलीग्राम पर पहुंचे, कोई इक्का दुक्का केस ऐसा निकल कर आता है। ओके, चलिए जो भी है तो सब फन की बात थी। आइए अब आगे चलते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डे के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये है वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे के बारे में। यानी जब किसी का ऑपरेशन करना होता है तो उसको बेसिकली एक बेहोश करना होता है, ठीक है। तो उसी के बारे में तो थीम क्या है आप लोगों को यहाँ पर ये बतानी है, ये डिस्कस करेंगे हम लोग। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा अभी यहाँ पर I S P A ये अभी यहाँ पर लॉन्च किया गया, ये क्या है इसके बारे में समझेंगे काफी डिटेल में, आप लोगों को इसकी फुल फॉर्म बतानी है। अगर बात करें नीति आयोग के बारे में तो नीति आयोग अटल इनोवेशन मिशन, इसके कोलैबोरेशन विद इसरो के साथ में यहाँ पर और एक और ऑर्गेनाइजेशन के साथ में मिलकर इनके द्वारा अटल टिंकरिंग लैब एक स्पेशल का यहाँ पर ये एक तरीके से एक स्पेस का चैलेंज यहाँ पर था ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए, ये लॉन्च किया गया था खासकर बच्चों के ऊपर फोकस देते हुए। तो यहाँ पर किसके साथ में मिलकर इसको लॉन्च किया गया था ये आप लोग को बताना है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक तरीके से एक यूनिक फोरम बताया गया है यहाँ पर एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, और ये बोला गया कि सुमोटो एक्शन भी ले सकता है। सुमोटो मतलब अगर इसको लगता है सोसाइटी में कुछ गलत हो रहा है तो अपने हिसाब से एक्शन ले सकता है इन्वायरमेंट के इशू पर। तो किसके द्वारा यहाँ पर ये डिक्लेयर किया गया कि national green tribunal position as a unique forum, ठीक है। तो इसको यूनिक फोरम की तरीके से यहाँ पर प्रेजेंट किया जा रहा है। जानेंगे काफी कुछ नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के ऊपर, कोई क्वेश्चन आप लोगों का नहीं बचेगा सुनने के बाद में। यूनियन इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के बारे में बात करें तो इनके द्वारा ड्राफ्ट नोटिस यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि बोला जा रहा है ई पी आर। तो ई पी आर क्या है यहाँ पर ये आप लोगों को बताना है। काफी प्यारा ये आर्टिकल है, सुनकर आप लोगों को मजा आएगा, बहुत सारी चीजें बताने वाला हूँ। जो कंपनीज हैं उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी बोली गई है कि आप लोगों को जो भी प्लास्टिक लोगों तक पहुंचा रहे हैं, यानी कि कोई प्रोडक्ट इनका है प्लास्टिक में रैपर होकर जो लोगों तक जा रहा है, या फिर कोई भी डिलीवरी का कोई प्रोडक्ट इस तरीके से आप लोग देखिए तो यहाँ पर पैंतीस परसेंट टारगेट है इसका दो हज़ार इक्कीस बीस तक खत्म करने का, सत्तर प्रतिशत है इसका दो हज़ार बाईस तेईस तक, और हंड्रेड परसेंट कब तक यहाँ पर टारगेट है कि आप लोग ये जो एक तरीके से अपनी जो भी पॉलिथीन प्लास्टिक वगैरह आप लोग जो कस्टमर तक पहुंचाओगे उसको आप लोगों को रिकलेक्ट करना है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करेंगे यहाँ पर साइलो, नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर सिलिकोसिस।
ये एक पर्टिकुलर बीमारी है, तो आप लोगों को ये बताना है किस पर्टिकुलर एक्ट के तहत यहाँ पर इनको बीमारी नोटिफाई किया गया है। और एक सिलिकोसिस ये पोर्टल भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो ये किस मिनिस्ट्री या फिर किस डिपार्टमेंट के अंदर आता है ये आप लोगों को बताना है। ये बीमारी रिसेंटली काफी ज्यादा न्यूज में रही, तो इसलिए बैकग्राउंड में क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों के हो जाते हैं। और इसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आप लोग को बताऊंगा ताकि आप लोग चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे, ठीक है। तो आइए आगे चलते हैं। तो कैसा रहा आप लोगों का दशहरा ये जरूर बताना, किस तरीके से आप लोगों ने सेलिब्रेट किया। अच्छे से यार दिनों को एंजॉय किया करो, क्योंकि देखो टाइम जो होता है ना बड़ी तेजी से निकलता है, ठीक है। तो जो भी टाइम आप लोगों के पास में है, अगर पढ़ाई करनी है तो अच्छे से पढ़ाई करो, अगर अगर एंजॉय करना है तो अच्छे से एंजॉय करो। ये नहीं कि एंजॉय करते करते पढ़ाई के बारे में सोच रहे हैं और पढ़ते पढ़ते एंजॉयमेंट के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। वो वाली प्रॉब्लम थोड़ा सा ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। तो इसको थोड़ा सा आप लोग बैलेंस बनाकर लेकर चलिए ताकि जिंदगी में दोनों ही चीज आप लोग अच्छे से एंजॉय कर पाओ, ओके। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे के बारे में। तो एनेस्थीसिया जो होता है बेसिकली बेहोशी एक तरीके से करने के लिए यहाँ पर दिया जाता है। नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली यहाँ पर कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है अगर ऑपरेशन उसका होना है तो उसके चलते यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन बन जाता है, ठीक है। सोचिए कि एनेस्थीसिया अगर नए नए हो तो क्या कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसके चलते सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर को ये डे सेलिब्रेट किया जाता है और पहली बार फर्स्ट सक्सेसफुली जहां पर इसका डेमोन्स्ट्रेशन किया गया। यहाँ पर यह था डाइथाइल जो डाइथाइल ईथर एनेस्थीसिया, जो यहाँ पर अट्ठारह सौ छियालीस में ये यानी कि अठारह सौ छियालीस में यहाँ पर ये चीज सामने निकल कर आई। तो इसके चलते काफी लार्ज स्केल पर जो हमारा ये फील्ड है, खासकर अगर बात करें मेडिकल मेडिकल फील्ड में काफी बड़ा चेंज निकल कर आया। तो अब की बार की जो थीम है यहाँ पर बोला जा रहा है anaesthesia and having a baby, ठीक है। आप लोगों ने नॉर्मली देखा होगा जब प्रेग्नेंट वुमेन होती है, अगर ऑपरेशन से जो अगर बेबी कराना होता है तो नॉर्मली एनेस्थीसिया दिया जाता है उसकी बॉडी को सुन करने के लिए, ताकि बेबी को जो है आराम से पेट में से उठाया जा सके, ताकि पता भी ना चले, ठीक है। तो ये एनेस्थीसिया यहाँ पर दिया जाता है। तो ये इसके चलते काफी लार्ज स्केल पर बहुत सारी महिलाओं की हम लोग जान बचा पाते हैं। वरना पहले क्या होता था, प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन पर बहुत सारी महिलाओं की जान चली जाती थी, जो कि एक दिक्कत देखने को मिलती थी। पर लेकिन अब प्रेजेंट टाइम पर ये चीजें आप लोग को चेंज होती नजर आएंगी, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखिएगा। तो एनेस्थीसिया जो है बेसिकली खासकर अगर बात करें, बोला ना अभी यहाँ पर सेफ जो बेबीज अगर डिलीवरी के बारे में बात करें यहाँ पर ड्यूरिंग जैसे और आफ्टर यहाँ पर काफी बड़ा रोल प्ले करता है, खासकर जो प्रेग्नेंट वुमेन के लिए। तो इसके चलते यहाँ पर ये काफी ज्यादा और एक तरीके से यहाँ पर अप्रिशिएट करने लायक चीज हो जाती है कि हाँ यार एक ऐसी चीज है जो कि यहाँ पर महिलाओं को फायदा पहुंचा रही है काफी लार्ज स्केल पर, ठीक है। तो इसके चलते यहाँ पर इसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर ये एक और इंपॉर्टेंट डे है, यहाँ पर बात की जा रही है वर्ल्ड स्पाइन डे के बारे में। स्पाइनल कॉर्ड यानी कि रीढ़ की हड्डी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। रीढ़ की हड्डी कई बार क्या होता है, कई सारे लोगों की अलग अलग पोस्चर की वजह से, कई सारी और दिक्कत की वजह से, या जैसे मान लो आप चेयर पर बैठकर पढ़ रहे हो लंबे समय तक, ठीक है, आप लोग झुके हुए हो, ठीक है, तो आप लोगों की गर्दन भी कई बार झुकी हुई आप लोगों को देखने को मिलने लगती है, ठीक है। कोशिश करो अगर लैपटॉप पर ज्यादा बैठने का काम है आप लोगों का, तो एक स्टैंड आते हैं लैपटॉप के नीचे रखने वाले, ठीक है। मैं भी अपने लैपटॉप के नीचे स्टैंड यूज करता हूं, क्योंकि उससे क्या होता है कि आप लोगों का जो आईज है वो बिल्कुल सामने आ जाती है लैपटॉप के, ठीक है। मैं आप लोगों को बता दूंगा, अगर आप लोगों को भी लेना है तो आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि इससे क्या रहता है, जब अगर लंबे समय तक आप लोग बैठते हैं तो इससे जरूरी हो जाता है, वरना आप लोगों की गर्दन जो है वो थोड़ी झुक जाती है, और जो गर्दन के बीच में यहाँ पर ये जो ज्वाइंट नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर पेन एक्चुअली मुझे होने लगा था, ठीक है, लंबे समय तक बैठने की वजह से। तो फिर मैंने इसके बारे में सर्च किया, मैंने कहा यार क्या किया जाए इसका, तो फिर मैंने यहाँ पर तब जाकर मैंने स्टैंड खरीदा। अब यहाँ पर इससे मुझे काफी ज्यादा एक तरीके से सहूलियत देखने को मिल रही है, क्योंकि जब लैपटॉप के सामने बैठते हैं तो उसकी स्क्रीन जो है आप लोगों के बिल्कुल सामने होनी चाहिए ऐसे सीध में, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप लोग बैठे हो, ठीक है, और यहाँ पर लैपटॉप की स्क्रीन है, तो इस तरीके से सीध में होनी चाहिए। जब ये ऐसे होती है, लैपटॉप आप लोगों का यहाँ पर होता है और आप लोग ऐसे बैठते हैं, तो उससे क्या होता है, गर्दन आप लोगों की ऐसे यहाँ से झुकी हुई रहती है थोड़ी सी, ठीक है। तो फिर यहाँ पर ये पेन होने लगा था मुझे काफी ज्यादा, और इसकी वजह से मतलब दिक्कत हो रही थी मुझे बैठने में, और दिक्कत मतलब काफी ज्यादा फील होने लगी थी। तो मुझे लगा यार इसका कुछ सॉल्यूशन करना पड़ेगा, तो डॉक्टर से भी कंसल्ट किया मैंने उसके बाद में। तो फिर पता चला कि एक स्टैंड स्टैंड आता है लैपटॉप का, तो उससे आप लोगों का बिल्कुल इक्वल आईज की एक तरीके साइट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो मुझे इससे फायदा हुआ काफी ज्यादा। तो इसलिए अगर आप लोगों को लगता है आप लोग ऑफिस वर्किंग है, इस तरीके से कोई काम करते हैं, तो सर्च कर लेना, अमेजन वगैरह पे आप लोगों को मिल जाएंगे, या फिर इस वीडियो के नीचे जो मैंने खरीद रखा है उसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा मैं आप लोगों को। तो अगर आप लोगों को लगता है लेना है तो देख लेना उसको, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आप लोग लंबे समय तक चीजों को सही कर पाओगे, लैपटॉप के सामने बैठकर भी अपनी चीजों को आप लोग सही तरीके से लेकर चल पाओगे, ठीक है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो मुझे फील हुई, मुझे लगा बता देनी चाहिए। हालांकि ये एग्जाम से रिलेटेड तो नहीं है, पर लेकिन यार मुझे जो जो प्रॉब्लम होती रहती है ना, मुझे लगता है कि दूसरे को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए कोई, ठीक है। तो इसलिए मतलब कि जितना लगता है मैं चीज़ें बता देता हूँ, ठीक है। एक बच्चे, कई सारे बच्चे बोलते भी हैं कि सर पढ़ाई के बीच में ऐसी ऐसी बातें मत किया करो, यार पता नहीं बस होता है मेरे से, ठीक है, रुका नहीं जाता है, तो कोशिश तो मैं करता हूँ, पर लेकिन क्या करूँ, चलिए जो भी है, उन्हें क्या करूँ बेबी, मैं हूँ आदत से मजबूर। चलो जो भी है आगे चलते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है बेसिकली जो स्पाइनल में पेन होता है उसके चलते कई बार डिसेबिलिटी देखने को मिलती है, और बहुत सारे मरीज ऑल ओवर वर्ल्ड में आप लोगों को इसके देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर बोला गया बैक टू बैक, यानी कि एक तरीके से इसके पास में हम लोग को जाना है और इसको ठीक करना है और इसके ऊपर फोकस देना है कि ये भी एक तरीके की डिसेबिलिटी है और एक ग्लोबल बर्डन बन चुका है डिजीज का, यानी कि ऑल ओवर वर्ल्ड में बहुत सारी बीमारी आज के डेट में आप लोग को देखने को मिलेगी जो इस प्रॉब्लम से लोग जो है वो जूझ रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर अगर आप लोगों को किसी को पता चले, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, आप लोगों ने सुन लिया, अगर आप लोगों ने किसी को सुना होगा इसके बारे में, अगर कोई लैपटॉप वगैरह यूज करे तो उसको भी आप लोग ये चीजें रिकमेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थे दो इंपॉर्टेंट डे जो कि हम लोगों ने यहां पर देखे, ओके। आगे चलते हैं, यहाँ पर ये एक काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर, जिसके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है और बैकग्राउंड के साथ में डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात की जा रही है हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के बारे में। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा इंडियन स्पेस एसोसिएशन, जिसको I S P A बोला जा रहा है, ये यहाँ पर अभी स्टार्ट किया है ता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। बेसिकली है क्या, देखिए आज की डेट में अगर मैं आप लोगों से बात करूं नासा के बारे में, जो कि यू एस ए की स्पेस एजेंसी है, वहां पर नासा ही अकेले काम नहीं करती है, वहां पर स्पेस एक्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, और भी कई सारी कंपनी है जो यू एस ए में काम करती है, यानी कि प्राइवेट सेक्टर काफी लार्ज स्केल पर ओपन है यहाँ पर स्पेस के फील्ड में काम करने के लिए। पर हमारी कंट्री में जैसे कोल इंडिया नहीं हुआ करती थी एक टाइम पर कि कोल इंडिया ही बस कोयला निकालेगी, ठीक है, होल सोल अथॉरिटी थी उसकी, मोनोपोली थी पूरी। आज के डेट में सेम फंडा आप लोगों को इसरो को देखने को मिलेगा। तो इसरो के ऊपर पूरा बर्डन रहता है सैटेलाइट वगैरह का, इन सब चीजों का, तो क्यों ना इसको प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन किया जाए और इसको और कमर्शियलाइज बनाया जाए, यानी कि दूसरी कंट्री के भी सैटेलाइट हम लोग लॉन्च करें और वो हमको पैसा पे करे इसके लिए, तो हम और अच्छे से काम कर पाए यहाँ पर। तो उसी के चलते यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन काफी बड़ा रोल प्ले करने वाली है आने वाले टाइम में। एक सिंगल विंडो ये इंडिपेंडेंट एजेंसी आप लोगों को देखने को मिलेगी।
जो कि स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में बात करती है यहाँ पर। तो प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा यहाँ पर अभी बेसिकली इस चीजों को आगे लेकर चलने की बात की जा रही है और इसके लिए फोर पिलर यहाँ पर लेकर चले जा रहे हैं। ये फोर पिलर मैं आप लोगों को भी बताऊंगा, पहले आप लोग यहाँ पर सुनिए कि क्या क्या चीजें हैं बेसिकली, ठीक है। ये यहाँ पर अभी जो है हमारी कंट्री जो है आज के डेट में बात करें तो अपने आप को एक तरीके से leading domestic and global cooperation में हम लोग लाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि सैटेलाइट टेक्नोलॉजी के फील्ड में देखिए हमारी इसरो का जो ट्रैक रिकॉर्ड है ना वो काफी शानदार है, ठीक है। इसका ट्रैक रिकॉर्ड बिल्कुल ऐसा है जैसे महात्मा गांधी जी का ट्रैक रिकॉर्ड हुआ करता था कि जिस भी मूवमेंट में हाथ डाल दिया वो मूवमेंट सक्सेसफुल बना दिया, नेट मतलब मैक्सिमम टाइम, ठीक है। तो इसरो का भी कुछ ऐसा ही आप लोगों को ट्रैक रिकॉर्ड देखने को मिलेगा। तो इसरो के बारे में ये बातें बेसिकली काफी अप्रिशिएट करने लायक है कि गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन होने के बावजूद भी, नॉर्मली बोलते हैं ना गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन ढंग से काम नहीं करती है, तो इसीलिए यहाँ पर इस पर मेंस में क्वेश्चन भी पूछा गया था, ठीक है, कि किस तरीके से आप लोग लेकर चलते हैं कि बोलते हैं गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन काम नहीं करती है, पर लेकिन अगर देखें तो इसरो काम कर रही है ना, तो ये ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से बन जाते हैं, तो क्या ऐसी चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑटोनॉमी इसके पास में रहती है, अपने डिसीजन ले पाती है इसरो, कोई ज्यादा इंटरफेयर गवर्नमेंट का आप लोगों को यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा। तो ये कई सारी चीजें आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें तो देखने को मिलेगा कि इंडियन स्पेस इंडस्ट्री को और अच्छे लेवल पर हम लोग को आगे लेकर चलना है ताकि इसमें इन्वेस्टमेंट आ सके अच्छा खासा, ठीक है। तो हाई स्किल जॉब आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है, तो इसके चलते काफी लार्ज स्केल पर चीजें आगे बढ़ती हुई नजर आएंगी और गवर्नमेंट के ऊपर जो यहाँ पर सारा बर्डन रहता है वो कहीं ना कहीं हटता हुआ नजर आएगा। तो कमर्शियलाइज करने की कोशिश की जा रही है जो स्पेस सेक्टर है, खासकर अगर बात करें जो भी यहां पर अगर सामने आएगा तो उसके चलते यहां पर चीजों को आगे लेकर चला जा सके। पता चला कल को चल के अंबानी जो है वो इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, टाटा जो है वो इन्वेस्टमेंट करना चाहता है स्पेस के फील्ड में, अदानी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो इनके लिए ओपन किया जाए क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी, एक अच्छा इन्वेस्टमेंट यहां पर आएगा, ठीक है। तो यहां पर जो भी इसरो के जो रॉकेट्स होते हैं, जो भी पेलोड ये लेकर जाते हैं, सैटेलाइट वगैरह, ठीक है, अलग अलग कंट्री के भी हम लोग लेकर जाते हैं, पर लेकिन अब प्राइवेट प्लेयर भी यहां पर रोल प्ले कर पाएंगे इस पर्टिकुलर फील्ड में। तो इनके द्वारा बेसिकली चार पिलर पर काम करने की बात की जा रही है। सबसे पहला पिलर तो ये है कि allow the private sector freedom of navigation, ठीक है, वो फ्रीडम ऑफ इनोवेशन, ठीक है। तो यानी कि एक तरीके से यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर काम करेगा अच्छे से, उसको लेकर आगे बढ़ा जाएगा, तो ये अच्छा है कि इसमें इन्वेस्टमेंट आएगा फील्ड में। सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा तो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। दूसरा बोला गया government playing the enabler role, यानी कि गवर्नमेंट जो है वो इनेबलर का रोल प्ले करेगी यहाँ पर। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट सारी चीजें देखती रहेगी यहाँ पर, जैसे ऐसा नहीं अभी एयर इंडिया में से बाहर निकल गई तो सही है कि अपना प्राइवेट वाले देखो इन चीजों को, हम बस एडमिनिस्ट्रेशन का काम करेंगे, इस तरीके से बोल सकते हो, ठीक है। इसी के साथ में preparing youngster for the future, यानी कि एक तरीके से जो यंग जनरेशन है, आज के में आप लोगों ने देखा होगा किसी बच्चे से पूछो तो क्या बनना चाहता है तो वो सीधा सीधा बोलेगा यार मुझे सिविल सर्विस करनी है, ठीक है, या फिर डॉक्टर बनना है या फिर इंजीनियर बनना है। तो ये चीजें देखने को मिलेगी। नॉर्मली सोचो कोई बच्चा ये बोले मुझे साइंटिस्ट बनना है तो कितना अच्छा रहेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हमारी कंट्री में जो यंग जनरेशन है वो इस फील्ड में आगे निकल कर आएगी। जिस तरीके से मुझे लगता है आज के डेट में हम लोग जितनी पावर जो है सिविल सर्वेंट को देते हैं, जितनी फैसिलिटी हम लोग सिविल सर्वेंट को देते हैं, जितनी सिक्योरिटी हम लोग सिविल सर्वेंट को देते हैं, अगर उसी तरीके से हम लोग अपने साइंटिस्ट को भी देने लगे तो कैसा रहेगा।
पर लेकिन हम लोग उसको उतना लिक्विडिटी बनाते नहीं है। जापान एक इतनी अच्छी कंट्री लगती है मुझे ये इसीलिए क्योंकि वहां पर जो टीचर्स है ना उनको एक हाईएस्ट क्वालिटी की सर्विस प्रोवाइड कराई जाती है वहां पर। क्यों? क्योंकि टीचर्स को ये माना जाता है सोसाइटी के बिल्डर हैं। हर एक फील्ड में अगर कोई जा रहा है, कोई आज के डेट में इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई साइंटिस्ट है, किसी और फील्ड में जा रहा है, कोई भी आज के डेट में जिस भी फील्ड में आप लोग बोलो कभी ना कभी किसी न किसी टीचर से वो पढ़ा होगा। तो अगर टीचर को एक हाई प्रोफाइल पोस्ट अगर क्रिएट की जाए, जैसे बोला ना कि एक तरीके से इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस होती है, तो ऐसी अगर इंडियन टीचिंग सर्विस जो है ये इसके ऊपर कई बार बात की जाती है, अगर ये सामने निकल कर आए तो कैसा रहेगा। पर लेकिन हमारी कंट्री में टीचर को हमेशा ऐसे देखा जाता है कि एक नहीं कि पुराने टाइम में जैसे हुआ करते थे कि हाँ एक मतलब गरीब टाइप का दिखाने की कोशिश की जाती है, हमेशा वो वाली इमेज रहती है कि टीचर तो गरीब ही होते हैं। मतलब एक तरीके से कोई टीचर आज के डेट में किसी ठीक पोजीशन पर पहुंचे तो ये बोलने लगता है किसी ने लूट लिया, ठीक है, मतलब सब कोई और बिजनेसमैन कोई कहीं पर जा रहा है तो वो सही है अपनी जगह, पर टीचर को एक उसी इमेज में रखना चाहते हैं, और जबकि ये टीचर ही एक इस तरीके के लेवल पर जो चीजें क्रिएट कर रहे हैं, तो ये गलत चीज है जो कि सोसाइटी बिल्डिंग करने का काम कर रहा है। You can't एक तरीके से इमेजिन the जो education system without without the teacher, ठीक है। तो इस तरीके से, पर लेकिन ये चीजें जापान ने समझी, इसीलिए जापान में आज के डेट में टेक्नोलॉजी देखो आप लोग, जापान में चीजों को देखो तो जापान में बेसिकली एथिक्स के ऊपर काफी काम किया जाता है, ठीक है। वो वहां पर करप्शन के मामले में काफी सारी चीजों को कम करने की कोशिश करते हैं, हालांकि होते हैं हर जगह सारी चीजें सब जगह रहती है, पर लेकिन फिर भी ये काफी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ से हो जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन चीजों को अगर आगे लेकर चले हम लोग, खासकर इस तरीके से, ठीक है, खासकर महिलाओं के ऊपर फोकस देकर चले, से बोला कि एक तरीके से पार्लियामेंट में तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन महिलाओं को दे दो, तो वहां से कितना सोसाइटी में इंप्रूवमेंट आप लोगों को होता हुआ नजर आएगा। ये बेसिक चीजें लगती है मुझे जो कि खासकर होनी चाहिए, पर लेकिन पता नहीं कोई भी प्रेजेंट गवर्नमेंट रहती है वो इन चीजों को इग्नोर क्यों करती है। चलिए जो भी है, कई बार इन चीजों की मांग उठ चुकी है, दो हज़ार आठ से यहाँ पर बात करें thirty thirty three percent reservation होना चाहिए, तो आज तेरह साल हो चुके हैं, पर लेकिन इसके बारे में बात नहीं करें, जबकि गवर्नमेंट फुल मेजोरिटी में आराम से काम कर सकती है अगर चाहे तो, पर नहीं। चलिए जो भी है आगे बात करते हैं। यहाँ पर नीति आयोग के द्वारा अटल इनोवेशन मिशन जो एम जिसका नाम रखा गया था, इसमें इसरो के साथ में कोलैबोरेट किया और सी बी एस ई के साथ में कोलैबोरेट किया, यानी कि जो यहाँ पर इसरो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और सी बी एस ई है central board of secondary education, तो मिलकर इनके द्वारा अटल जो टिंकरिंग लैब यहाँ पर ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया, जिसके चलते बच्चों को खासकर छह से लेकर बारह साल के जो बच्चे हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं जो स्पेस से रिलेटेड नॉलेज जो है वो इनहेंस की जाए और उनका एक तरीके से फ्यूचर जो है वो साइंटिस्ट के जो साइंस के फील्ड में उनको बेसिकली फ्यूचर बनाने के लिए प्रेरित किया जा सके। तो ये रहा इनका तीसरा बेसिकली पिलर। चौथा पिलर यहां पर यह है कि तरीके से ट्रीट करना जो यहां पर space sector as a resources, यानी कि एक तरीके से फसल बीमा योजना हो गया, तो जो भी फसल बीमा जो योजना हो गया, तो वहां पर अगर कोई पर्टिकुलर फसल जो है बर्बाद हो रही है, कोई पर्टिकुलर फसल फसल की पैदावार अच्छी हो रही है, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा ये सारा एनालिसिस सैटेलाइट के बेस पर किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर तो ये काफी एक कॉमन रिसोर्स हो गया एक तरीके से देखा जाए। और नाविक, नाविक की फुल फॉर्म चलिए आप लोगों को बतानी है। जैसे आप लोग आज के डेट में जी पी एस सिस्टम यूज करते हैं ना, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, ये यू एस ए का है, ऐसे ही अपने देश का नाविक है, इसकी फुल फॉर्म आप लोग बताइए। तो ये काफी हेल्प करता है, जैसे फिशरमैन हो गए, आज के डेट में कहीं पर डिजास्टर हो रहा है उसको एक तरीके से इसके अंडरस्टैंडिंग करने में काफी हेल्प करता है। तो इसकी फुल फॉर्म आप लोग को बतानी है, देखता हूं कौन कौन फुल फॉर्म बताएगा सही, ठीक है। तो यह है बेसिक इंफॉर्मेशन। तो ये चार पिलर के ऊपर काम किया गया, कार काम करने की बात की जा रही है, जिसके बेस पर यहां पर इंडियन स्पेस एसोसिएशन जो है ये काम करेगी।
तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन के साथ मैंने आप लोगों को बताया। ओके, काफी डिटेल में डिस्कस करूंगा, क्वेश्चन बनने के चांसेस बन जाते हैं ऐसी अगर कोई न्यूज रहती है। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिक्लेयर कर दिया गया नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को एक यूनिक यूनिक फोरम के तरीके से डिक्लेयर कर दिया गया कि ये सुमोटो एक्शन ले सकता है, यानी कि ऑन इट्स ओन मोशन, यानी कि अपने आप एक्शन ले सकता है अगर इसको लगता है कि इन्वायरमेंट के फील्ड में कुछ भी कंट्री के अंदर कुछ गलत हो रहा है तो ये खुद से डिसीजन उसके बारे में ले सकता है। अब जो रोल है यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ओनली एक तरीके से एडजुकेटरी यानी कि एक तरीके से न्याय देने का बस काम है कि कोई केस गया बस सुना दिया न्याय और साइड में हो गया, नहीं। ये अब क्या क्या काम करेगा यहाँ पर, ये एक तरीके से यहाँ पर प्रिवेंटिव यानी कि कुछ गलत हो रहा है तो उसको रोकना, ठीक है। इसी के साथ में एमिलोरेटिव यानी कि एक तरीके से सुधारक का काम, रेमेडियल यानी कि उपचारक का काम। तो ये नेचर के मामले में अगर कुछ भी ऐसा होगा, वो नहीं कहते prevention is better than cure, यानी कि चीजों को गलत होने से भी रोकने का काम यहां पर करेगा। तो ये पावर बोली गई है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है यहाँ पर, इसके बारे में मैं आप लोगों से बेसिक इंफॉर्मेशन भी बताऊंगा। अभी यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्पिटेंट और स्पेशलाइज्ड फोरम की तरीके से काम करेगा इन्वायरमेंट यानी कि जो नेचर के फील्ड में अगर कुछ भी गलत हो रहा है, और यही ओरिजिनल रहेगा और यही अपलेट जो अथॉरिटी भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, दोनों काम करेगा। ऐसा नहीं है पर लेकिन अगर आप लोग सेटिस्फाई नहीं होते हैं अगर डिसीजन से तो you can go to the Supreme Court direct, ठीक है। तो चैलेंज कर सकते हैं अगर यहां से आप लोग सही नहीं है तो यहां पर आप लोग डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, उसके बारे में बात करूंगा। अभी अगर बात करें N G T national green tribunal जो है, ये एक तरीके से इंटरनेशनल जो भी हमारे ऑब्लिगेशन है, जैसे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी वाली बात हो गई, ठीक है, कोई भी इन्वायरमेंट की कोई ट्रीटी होगी तो उनको इंप्लीमेंट करने के बारे में बात करेगा, उसको भी देखेंगे, ठीक है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है ये मोस्ट प्रोग्रेसिव ट्रिब्यूनल में आता है वर्ल्ड में, अभी बात करूंगा इसके बारे में भी। पर लेकिन दिक्कत है क्या है यहाँ पर, एक तो वैकेंसी काफी ज्यादा पड़ी रहती है, यानी कि इसकी पोस्ट जो है वो भरी नहीं जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, कई बार इंप्लीमेंट नहीं किया जाता है ऑर्डर अगर इसने कोई बात बोल दी। काफी लंबे समय से नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल चिल्ला रहा है कि यार एन सी आर वाले रीजन में कैसे हम लोग को पोल्यूशन को कम करना है, पर लेकिन कोई सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। गंगा रिवर को यार कैसे हम लोग को थोड़ा सा देखते साफ सुथरा बनाना है, कोई सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। तो इस तरीके से कई सारी चीजें इंप्लीमेंट ही नहीं की जाती है, तो ये दिक्कतें देखने को मिलती है। तो इसलिए यहाँ पर वैकेंसी रहती है, ऑर्डर को इंप्लीमेंट नहीं किया जाता है, और काफी लार्ज स्केल पर अगर केस चला गया, कोई ऐसा इसने केस सुना दिया तो सुप्रीम कोर्ट में पहुंच जाते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी उसका बर्डन पड़ता है। तो यानी कि कई सारी ऐसे मुद्दे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। चलिए ये तो बेसिक चीजें हो गई। अब यहाँ पर समझते हैं कुछ स्टेटिक पोर्शन जो कि डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बन जाएगा, ये नॉर्मली करंट से हटके है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी कैसी होती है? वो बॉडी जिसको पार्लियामेंट में एक्ट पास करके बनाया गया है उसको स्टैट्यूटरी बोलते हैं। एग्जीक्यूटिव बॉडी वो होती है जिसको बिना पार्लियामेंट में एक्ट पास किए बना लिया जाता है, जैसे कि नीति आयोग हो गया, प्लानिंग कमीशन हो गया। और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कौन सी होती है? संवैधानिक बॉडी, जिसके बारे में संविधान में कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, यानी कि संविधान में उससे रिलेटेड कोई आर्टिकल कुछ ना कुछ मेंशन है, ठीक है, वो संवैधानिक बॉडी हो गई। नॉर्मली अगर आप लोग बात करें, कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं जैसे कि हमारी कंट्री में पंचायती राज सिस्टम क्या संवैधानिक बॉडी है? जी हाँ, संवैधानिक बॉडी है। सेवेंटी आप लोग देखिए, आप लोगों को देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं कि ओरिजिनली ही कॉन्स्टिट्यूशन में होनी चाहिए, ठीक है, तो इस तरीके से याद रखिएगा, ठीक है। तो बताइए चलिए कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट ऐड कर कर इसको ऐड किया गया था, तो ऐड कर दिया गया ना, इसके बाद में संवैधानिक बॉडी होगी, ठीक है। तो अगर एन जी टी के बारे में बात करें तो स्टैट्यूटरी बॉडी है जो दो हज़ार दस में एक एक्ट पास किया गया, जिसको नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट बोलते हैं, उससे बनाया गया।
तो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के बारे में बात करती है, कंजर्वेशन ऑफ the forest, यानी कि फॉरेस्ट को कैसे, यानी कि जंगलों को कैसे प्रोटेक्ट करना है, अपने वातावरण को कैसे प्रोटेक्ट करना है, और दूसरे नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने की बात करें तो ये काम करती है। और आप लोगों को पता है पृथ्वी पर जीवन किस लिए, क्योंकि पृथ्वी पर जीवन इसलिए क्योंकि पृथ्वी पर ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, ठीक है, तो इसलिए जीवन है। तो इसलिए यहाँ पर जब फंडामेंटल राइट के अंदर जाएंगे आप लोग पार्ट थर्ड के अंदर संविधान में, तो फंडामेंटल राइट रखे हुए हैं, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट को आर्टिकल बारह से आर्टिकल पैंतीस तक आप लोग को देखने को मिलता है। तो इसके अंदर जो आर्टिकल इक्कीस है वो राइट टू लाइफ के बारे में बात करते हैं। तो राइट टू लाइफ या फिर पर्सनल लिबर्टी, ये सारी चीजें तभी आएगी ना जब इंसान जिंदा रहेगा। तो इसलिए ये माना जाता है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो इंस्पिरेशन लेता है वो आर्टिकल इक्कीस से लेता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं। और हमारी कंट्री दुनिया में तीसरी कंट्री है, ऑस्ट्रेलिया में सबसे पहले, न्यूजीलैंड में दूसरे नंबर पर और तीसरे नंबर पर इंडिया में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बन गया। इतने अच्छे से हम लोगों ने इस फील्ड में काम किया है। तो यानी कि एक तरीके से हम लोग काफी आतुर होकर इसके ऊपर काम किया इन्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए। ये अगर बात करें एन जी टी के अंदर, अगर बात करें इसके शेड्यूल फर्स्ट में जाएंगे एक्ट के, तो यहाँ पर मेंशन किया गया है, ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कई स्पेशलाइज लॉ हैं, जैसे कुछ के नाम मैंने बता रखे हैं, जैसे कि the water the water act हो गया, वाटर सेस हो गया, the forest conservation act हो गया, ठीक है। यहाँ पर ये आप लोगों का एयर एक्ट हो गया, इन्वायरमेंट एक्ट हो गया, ठीक है। ये दो एक जगह लिख दिया मैंने, ठीक है, क्योंकि जगह कम थी थोड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से पब्लिक लाइबिलिटीज इंश्योरेंस हो गया और इसी के साथ में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट हो गया। तो यहां से ये बेसिकली रोल लेता है कि किन किन एरिया में ये काम कर सकता है, ठीक है। तो एन जी टी जो है यहाँ पर ये सात स्पेशलाइज्ड लॉ है जिससे अपनी पावर लेकर काम करते हैं। तो एन जी टी जो है यहाँ पर ये छह महीने के अंदर अंदर केस को निपटा देता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसके चलते यहाँ पर कि जल्दी मैटर का सोल्यूशन निकले, वरना बहुत सारी चीजें पेंडिंग पड़ी रहती है। अगर हेडक्वार्टर के बारे में बात करें तो न्यू दिल्ली में इसकी प्रिंसिपल जो ब्रांच है, और बाकी भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई के अंदर आप लोगों को चार इसकी अलग अलग ब्रांच भी देखने को मिल जाएंगी। इसके अंदर अगर मेंबर के बारे में बात करें तो जुडिशियल मेंबर यहां पर बात की जा रही है कि बोला जा रहा है कि at least ten ten judicial member और not more than twenty, तो ये रहेंगे। इसी के साथ में एटलीस्ट टेन और not more than twenty यहाँ पर एक्सपर्ट रहेंगे। तो नॉर्मली आप लोगों को देखने को मिलता है यहाँ पर कि इसके मेंबर जो है रेंज रहती है कि दस से लेके बीस तक के बीच में आप लोगों को रेंज देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर ट्रिब्यूनल के डिसीजन के बारे में बात करें तो बाइंडिंग रहता है, ठीक है, तो बाइंडिंग रहता है, पर लेकिन अपने डिसीजन को खुद भी रिव्यू कर सकता है ये। तो जुडिशियल रिव्यू नहीं बोलते जिस तरीके से आप लोग की डिसीजन कोई दे दिया उसको रिव्यू करने की पावर तो ट्रिब्यूनल के अंदर वो होती है। पर लेकिन इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर यह है, अगर फेल हो जाता है यहाँ पर, अगर ट्रिब्यूनल लगता है कि अपना डिसीजन ढंग से नहीं दे पा रहे हैं, तो इसके मैटर को सुप्रीम कोर्ट में आप लोग विद इन नाइंटी डेज यानी कि तीन महीने के अंदर अंदर इसके मैटर को सुप्रीम कोर्ट में लेकर आप लोग जा सकते हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर कार्रवाई करेगा इस मैटर के ऊपर अगर ट्रिब्यूनल नहीं कर पाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो पूरा ट्रिब्यूनल के बारे में शाम दाम जो भी है दंड भेद सारी चीजें मैंने आप लोगों को बता दी, ये क्या क्या काम करता है, क्या क्या चीजें हैं, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर, जिसको आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान से सुनना है, क्वेश्चन बनने के चांसेस बन जाते हैं इस तरीके की न्यूज से। और अगर इन्वायरमेंट के बारे में कहीं कुछ लिखने के लिए भी आए तो you can mention it, एक एज ए पॉइंट आप लोगों का बन जाएगा कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। अगर क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ ले आप लोगों से कि यार ये ई पी आर क्या है, तो एक्सटेंडेड मतलब बढ़ाना, प्रोड्यूसर मतलब जब प्रोड्यूस कर रहा है, रेस्पॉन्सिबिलिटी मतलब उसका एक तरीके से उसको रेस्पॉन्सिबल बनाना, उसको एक तरीके से उसके लिए कि वो जो काम कर रहा है कि उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि इसको टैकल करे, ठीक है।
तो ऐसा समझ सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ये बोला गया इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा कि आज की डेट में जो भी कंपनी है जो प्लास्टिक प्रोड्यूस कर रही है, जो भी कंपनी ऐसी है यहाँ पर प्लास्टिक को यूज कर रही है, तो उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है यहाँ पर कहीं ना कहीं एक तरीके से कि वो उसको इकट्ठा भी करें, ठीक है। तो यानी कि उसको वहां से मार्केट से अपने पास में एब्जॉर्ब भी करें, वो बातें देखने को मिलेगी। तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट जो रूल है ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्सटीन के, उसके हिसाब से यहाँ पर काम किया जाएगा। तो एक ड्राफ्ट यहाँ पर निकल कर आया जिसके चलते ये बोला गया कि मैनेज किया जाएगा जो प्रोड्यूसर है, इंपोर्टर है और जो ब्रांड ओनर है, यानी कि जो प्लास्टिक बनाने वाली कंपनी है उसको भी, जो इंपोर्ट करता है उससे वो भी, और जो ब्रांड है बड़ी बड़ी जो कंपनी है उनको भी। तो सबकी रेस्पॉन्सिबिलिटी यहां पर आएगी इसके अंदर कि जो भी ये जनरेट करते हैं पैकेजिंग आज के डेट में आप लोगों को देखने को मिलती है, उसकी वजह से जो वेस्ट जनरेट होता है तो ये इसको इकट्ठा करेंगे, यहाँ पर ये रेस्पॉन्सिबिलिटी इनको दी गई है। अर्लियर मिनिस्ट्री के द्वारा नोटिफाई किया गया था प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट जो यहाँ पर अमेंडमेंट रूल ट्वेंटी ट्वेंटी वन, इसमें इनके द्वारा क्या किया गया था कि सिंगल यूज जो प्लास्टिक है, वो नहीं कहते यूज एंड थ्रो वाली, जैसे आप लोग मार्केट में जाते हैं जूस पीते हैं तो स्ट्रॉ आप लोग यूज करते हैं, ठीक है। इसी के साथ में कोई चम्मच आप लोगों ने यूज करी प्लास्टिक की, प्लास्टिक की कोई ऐसी प्लेट वगैरह आप लोगों ने यूज करी और यूज करके फेंक दिया, तो ये वाली जो चीजें होती हैं इसको ऑलरेडी बोला गया कि दो हज़ार बाईस तक हम लोग इसको खत्म करेंगे। और मैक्सिमम यूज आप लोगों को सिंगल यूज प्लास्टिक है। इवन आप लोग का जो यूज एंड थ्रो वाला जो पेन आता है ना, वो भी सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको एक बार यूज करके फेंक देते हैं, रिफिल जिसके अंदर आप लोग नहीं डालते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो यहां पर इसको खत्म करने की बात की जा रही है। लो यूटिलिटी और हाई जो लिटरिंग प्रोडक्शन है इसके चलते दो हज़ार बाईस तक का ये टारगेट था कि इसको खत्म करना है। अभी यहां पर अगर बात करें तो टारगेट ये रखा गया है कि जो प्रोड्यूसर है प्लास्टिक प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, तो उनको यहां पर टारगेट दिया गया है कि आप लोग कलेक्ट करना है जो भी प्रोड्यूस आप लोगों को करना है दो हज़ार चौबीस तक का। और मिनिमम परसेंटेज ऑफ रिसाइकिल आज के डेट में हमारे देश में देखने को मिलती है, तो रिसाइकिल की परसेंटेज तो बढ़ नहीं सकती, तो इसलिए प्रोड्यूसर को यहां पर ओब्लिगेट कर दिया, यानी कि उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि एक तरीके से कि वाया सेंट्रलाइज वेबसाइट, ठीक है। तो कितना आप लोग यहां पर चीजों को लेकर चल रहे हैं, एनुअली आप लोग को ये प्रेजेंट करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि आप लोग अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी से बच जाओगे। तो ये बातें यहां पर बोली गई हैं। इंपॉर्टेंट मुद्दे क्या है यहां पर, जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी में इनको सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा कि हाँ आप लोग इस रेस्पॉन्सिबिलिटी को फॉलो कर रहे हो, अपनी चीजें अपडेट करनी पड़ेंगी, उसको चेक किया जाएगा। तो यहां पर कई तरीके की चीजों को देखा गया है। देखिए प्लास्टिक भी ना कई तरीके की आती है, तो बहुत वो नहीं है एक पतली सी पन्नी आ गई, ठीक है, थोड़ी मोटी आ गई, एक हैवी आ गई एक तरीके से, तो अलग अलग लेयर में प्लास्टिक देखने को मिलती है। तो मल्टी लेयर्ड और मल्टी मटेरियल जो प्लास्टिक है उसके बारे में अगर बात करें तो ये देखिए, वैसे तो अगर ये पड़ी रहेंगी तो पड़ी रहेंगी इन्वायरमेंट के अंदर, तो बोला यह जा रहा है कि इनको रोड कंस्ट्रक्शन के लिए, वेस्ट टू एनर्जी जनरेट के लिए, वेस्ट टू ऑयल जो यहाँ पर बनाने के लिए, इसी के साथ में सीमेंट की जो भट्टियां होती है उनके अंदर अगर यूज करना है तो ये सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की जो गाइडलाइन के हिसाब से इनको यूज किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ये काम करेगा। अगर कंपनीज के बारे में आप लोगों से बात करूं तो पैंतीस परसेंट टारगेट है यहां पर दो हज़ार इक्कीस बीस तक का अभी यहां पर इनको कि कलेक्ट करना है, सत्तर प्रतिशत हो जाएगा दो हज़ार बाईस तक का, और दो हज़ार चौबीस तक का टारगेट रखा गया कि हंड्रेड परसेंट आप लोगों को यहां पर ये चीजें कलेक्ट करनी है। तो यानी कि आने वाले टाइम में दो हज़ार चौबीस तक का ये टारगेट रखा जा रहा है कि हो सकता है कि आप लोगों को सड़कों पर ये सारी चीजें प्लास्टिक वगैरह जो है इस तरीके से चीजें नहीं देखने को मिले, I hope so. पर लेकिन ये देखिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा विदाउट अगर आप लोग चीजों को सपोर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि एक बिहेवियर चेंज लाना भी काफी ज्यादा जरूरी है, जिसकी वजह से दिक्कतें निकल कर आती हैं। वरना आप भी काफी अच्छे लेवल पर काम कर सकते हैं। जैसे कई सारे बच्चे मुझे लिखते भी हैं कि सर हम मार्केट में जाते हैं तो खुद का अपना कोई थैला लेकर जाते हैं, फिर ऑलरेडी जो प्लास्टिक की पॉलिथीन आप लोगों के पास में रखी है वो लेकर आप लोग जाते हैं अपना सामान लेने के लिए। तो ये यूजर की रेस्पॉन्सिबिलिटी अगर बना दी जाए तो यहाँ से भी काफी फायदा देखने को मिलेगा। इसको फंडामेंटल ड्यूटीज के अंदर अगर डाल दिया जाए तो कैसा रहेगा कि आप लोग इन्वायरमेंट के बारे में, हालांकि है ये डालने वाली बात क्या इन्वायरमेंट के बारे में, पर लेकिन प्लास्टिक भी मेंशन कर दे अगर वहां पर तो कैसा रहेगा। तो कहने का मतलब ये कि देखो यार ये सारी चीजें हमारी भी रेस्पॉन्सिबिलिटी अपने देश को साफ स्वच्छ बनाना, ठीक है। तो दो हज़ार बाईस तक का जो बात की जा रही है कि मैन्युफैक्चरिंग रेट जो है प्लास्टिक प्रोडक्ट की बैन भी की जाएगी, जिनको बैन कर सकते हैं। जैसे कि जैसे कि बात करें तो ईयरबड्स हो गए विद प्लास्टिक, ठीक है, इसी के साथ में स्टिक्स हो गई, प्लास्टिक स्टिक्स हो गई फॉर बैलून, उन्हीं बैलून गुब्बारे को पकड़ने के लिए बच्चों के हाथ में प्लास्टिक स्टिक दे देते हैं, ठीक है, उसको यहाँ पर प्लास्टिक फ्लैग हो गई, ठीक है, कैंडी स्टिक हो गई, ठीक है। तो ये वो चीजें हैं जिनको अगर हटा भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं पड़ने वाली है, ओके। तो इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं। जैसे इंसानों के पहले पूंछ हुआ करती थी, अब पूंछ हट गई तो कोई दिक्कत तो है नहीं ना, <laughs> या सींग हुआ करते थे, सींग हट गई कोई दिक्कत है, तो ये बिल्कुल ऐसे ही जिसको हटा दो तो जिंदगी में से दिक्कत नहीं होगी, इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से नाखून, आप लोगों के नाखून बढ़ रहे हैं, ठीक है, आप लोगों ने उनको काट के फेंक दिया तो अच्छी चीज है, अब उससे कोई दिक्कत थोड़ी ना हो रही है। बाल बहुत बड़े बड़े हो गए हैं, आप लोगों ने उनको छटनी करवा ली, छोटे छोटे करवा लिए, तो कोई दिक्कत तो है नहीं, बॉडी में से कुछ घट गया आप लोगों का, या आप लोगों को दिक्कत हो रही है यार बड़े बड़े नाखून अच्छे थे कपाला टाइप के, ठीक है, तो वो तो हो नहीं सकता आप लोग, जिसमें शक्तिमान में कपाला आता था, कपाला ही था ना सर, कपाला, वो मतलब मतलब याद आ गया ऐसे <laughs> शक्तिमान भी पता नहीं कहाँ कहाँ से याद आ जाता है। चलिए जो भी है, मतलब देखा करता था मैं, काफी अच्छा लगता था मुझे, अब तो नहीं देखते हैं, बचपन की बातें थी वो, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, ठीक है। चलिए जो भी आगे चलते हैं। आगे ये काफी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर, खासकर ये इन्वायरमेंट के बारे में आप लोगों को ये बताती है कि इन्वायरमेंट कैसा है और किस तरीके की चीजों को आप लोगों को लेकर चलनी है। तो इसके बारे में बात की जा रही है फिश जो स्पीसीज है यहाँ पर, जिसका नाम है यहाँ पर, इसका नाम है यहाँ पर फ्लावर स्कॉर्पियन फिश, ठीक है। तो ये एक फिश है जो नॉर्मली कहाँ पर पाई जाती थी, पैसिफिक ओशन के अंदर नॉर्मली ये पाई जाती थी। और आज की डेट में आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, ये दूसरी जगह भी आप लोगों के सामने निकल कर आती है। पहले अगर बात करें तो आप लोग देखते हैं अपनी प्यारी कंट्री बीच में थी यहाँ पर, ये अटलांटिक ओशन हो गया, ठीक है। इसी के साथ में आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर ये पैसिफिक ओशन आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और थोड़ा नीचे आएंगे तो एक अकेला लोतन है, एक, एक अकेला लोता ओशन है किसी कंट्री के नाम पर, वो है अपना प्यारा इंडियन ओशन, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर है। तो यहाँ पर अभी क्या बोला गया इसको पहले आप लोग समझिए। ये बोला गया कि पहले ये जो थी पैसिफिक ओशन में पाई जाती थी, ठीक है, पर लेकिन फिलहाल जो है ये अभी इंडियन ओशन में भी यहाँ पर जो है नोटिस की जा रही है, उसकी वजह से न्यूज में हो गया। यानी कि यहां से पैसिफिक ओशन से होते हुए यहां पर ये ये आज के डेट में इंडियन ओशन में भी यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगी यहां पर। तो ये बातें यहां पर बोली जा रही है, तो जिसकी वजह से यहां पर ये न्यूज में आ गया, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं यहाँ पर। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि आज की डेट में ये काफी लंबे काफी लंबे दूर ट्रेवल कर कर पहुंच रही है, तो ये साइंटिस्ट के लिए थोड़ा रीजन बन गया है सोचने का, आखिर क्यों। ये माना जा रहा है कि इस तरीके की जो फिश है एक पर्टिकुलर रीजन में पाई जा रही है, पर लेकिन दूसरे रीजन में पहुंच गई जो आज तक नहीं पाई गई थी। तो नॉर्मली नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में इसको पैसिफिक ओशन में जो जापान वाला रीजन है वहां पर इसको नोटिस किया गया था।
अब यहाँ पर ये इंडियन ओशन में पहुंच रहे हैं, तो ये माना जा रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसकी वजह से ये माइग्रेट हो रही है। तो ये रीजन यहाँ पर देखने को मिला। अर्लियर जो था ओनली पैसिफिक ओशन में ही पाई जाती थी, अब ये Indian Ocean, Pacific Ocean, North Pacific Ocean में देखने को मिल जा रही है। तो इसके चलते यहाँ पर ये इनका जो एरिया है वो वाइड हो गया काफी ज्यादा। इसकी वजह से यहाँ पर ये माना जा रहा है कि जो टेम्परेचर बढ़ रहा है ये काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर इंपैक्ट डाल रहा है, ठीक है। और आज की डेट में तो आप लोग को आर्कटिक और अंटार्कटिका वाले रीजन में भी चीजें देखने को मिल जाती हैं। आर्कटिक मतलब अगर थोड़ा सा आप लोग ऊपर जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को आर्कटिक ओशन देखने को मिलेगा, ठीक है, ये देख सकते हैं आप लोग आर्कटिक ओशन हो गया बीच में, और नीचे आएंगे तो आप लोग को अंटार्कटिका वाला रीजन देखने को मिलेगा। थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, अब देखो, ठीक है, तो ये अंटार्कटिका वाला रीजन आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो आज की डेट में ग्लोबल वार्मिंग काफी बड़ा इंपैक्ट डाल रही है हर एक लेवल पर। तो यहाँ से इसके चलते यहाँ पर ये चीजें न्यूज में देखने को मिल जाती हैं। तो अगर पूछा जाए कि नेचुरली कहां पर ये फिश पाई जाती थी, अभी कहां पर देखने को मिल रही है और साइंटिस्ट के लिए क्यों ये न्यूज का रीजन बन गई है, तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है अगर कहीं पर कोई कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, माइनिंग के अंदर पत्थर काटने का काम करते हैं, नहीं पत्थर आप लोग घरों में लगाते हैं जो कि आज की डेट में, उन सब चीजों के बारे में बात की जाए तो उसी के चलते यहाँ पर ये न्यूज है। बोला जा रहा है कि इंडिया के अंदर काउंटलेस वर्कर हैं, यानी कि जिनको आप लोग काउंट भी नहीं कर सकते, जो माइनिंग में, कंस्ट्रक्शन में, फैक्ट्री में काम करते हैं, और वो आराम आराम से आराम आराम से वो मर रहे हैं एक बीमारी का शिकार होकर, जिसका नाम है यहाँ पर सिलिकोसिस। ये सिलिकोसिस बीमारी क्या है आप लोग इसको ऐसे समझिए, इवन आप लोग ये तो बहुत दूर की बात होगी, मैं घरों में आप लोगों को बता दूं, जैसे घरों में जैसे हमारी मम्मी आप लोगों ने देखा होगा कि घरों में जैसे घर को साफ करती हैं, ठीक है, झाड़ू लगाती हैं वहां पर घरों में चीजों को, ठीक है, एक तरीके से वो चीजें आप लोगों ने गांव में देखी हुई, खासकर जब उसको साफ किया था नहीं, पहले मिट्टी पे ऊपर थोड़ा सा पहले पानी डाल लेते ताकि मिट्टी ज्यादा ना उठे, तो उसकी वजह से जो धूल होती है वो कई बार आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो इंसान के अंदर रेगुलरली जाती रहती है। तो वो तो एक नॉर्मल धूल हो गई, नॉर्मल मिट्टी के कण हो गए, पर लेकिन सेम पैटर्न अगर कोई पत्थर काटने वाला है, देखा होगा पत्थर काटने की जो मशीन आती है, पत्थर काटता है, ठीक है, या फिर मांझी वाली बात करिए, पत्थर तोड़ने वाले उसमें एरिया में काम करते हैं, सड़कों को बनाने वाले एरिया में, कंस्ट्रक्शन साइट पर कौन काम करते हैं, तो वहां से छोटे छोटे जो ये पत्थर के जो कण होते हैं बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट, ये इंसान के अंदर उसकी सांस के थ्रू उसकी बॉडी के अंदर जाते रहते हैं। तो ये ऐसा है कि लगभग ऐसा नहीं कि आप लोग एक दिन के अंदर ये चीजें आप लोग फील करोगे, ये दस से लेकर पंद्रह बीस साल तक जब इंसान इस फील्ड में काम करते रहते हैं तो तब उसको फील होता है कि कुछ गड़बड़ हो गई है, और वो गड़बड़ इतनी हाई लेवल की हो जाती है कि उसको आप लोग सॉल्यूशन उसका नहीं निकाल सकते, वो एक तरीके से इंसान को ये डिसेबल करके बैठ जाती है। इनक्योरेबल बीमारी है, क्योंकि कोई बीमारी अगर आप लोग को आराम आराम से बर्बाद कर रही है ना, वो कभी क्योर हो ही नहीं सकती है, वो आप लोगों को उस लेवल पर ले जाकर छोड़ देगी, ठीक है। इसीलिए हमेशा अपना जो भी बॉडी का पार्ट है उसके बारे में ध्यान रखिए, क्योंकि अगर आराम आराम से कुछ बर्बाद हो रही हैं चीजें, ठीक है, जैसे कि आंखें बर्बाद हो रही हैं, मोटापा बॉडी के अंदर चढ़ता जा रहा है, ठीक है, कोई आप लोगों के लीवर के अंदर कोई दिक्कत देखने को मिल रही है, तो ये सारी चीजें जो होती हैं आराम आराम से चलती हैं, खाने की वजह से, रहने सहने की वजह से दिक्कतें आप लोगों को देखने को मिलती हैं, तो उसके चलते इनके ऊपर फोकस देकर चलना चाहिए। तो इसी के चलते यहाँ पर बात की जा रही है कि इनको फोकस देकर चलना चाहिए, क्योंकि डस्ट जो एक्सपोज होता है वहां से, उसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिलती है, ये बीमारी निकल कर आती है। जबकि प्रिवेंटेबल है, आप लोग यूज कर सकते हैं टेक्नोलॉजी का, आप लोग यूज कर सकते हैं, जैसे कि डबल या ट्रिपल मास्क वगैरह लगा लिया, ठीक है, उसकी वजह से भी आप लोग चीजों को देख सकते हैं, पर लेकिन नॉर्मली लापरवाही की वजह से भी ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो यहाँ पर सिलिकोसिस अगर बात करें, ये मोस्टली आप लोगों को जो भी यहाँ पर नहीं तोड़ना, पत्थरों को तोड़ना, ये सारी माइनिंग करना, ठीक है, ये कंस्ट्रक्शन की साइड पर वहां पर देखने को मिलेगा। तो जो सिलिका है यहाँ पर एस आई ओ टू या फिर आप लोग यहाँ पर सिलिकॉन डाइऑक्साइड आप लोग बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसके अंदर जो भी मिनरल्स रहता है, सैंड रॉक्स या फिर जो क्वार्ट्स होते हैं, इनको काटा पीटा जाता है। तो नॉर्मली जैसे गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, पुदुचेरी हो गया, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, यहाँ के जो कंस्ट्रक्शन वर्कर जो है, जो काम करने वाले हैं, उनको ये दिक्कतें काफी लार्ज स्केल पर देखने को मिली है। तो उसके चलते ये न्यूज में आ गई है। हमारी कंट्री में क्या इसके प्रोटेक्शन के लिए कोई रूल और रेगुलेशन है? जी हाँ, बिल्कुल है। लीगल प्रोटेक्शन है यहाँ पर, जो बेसिकली एक्ट के अंदर अगर आप लोग जाएंगे तो बोलते हैं यहाँ पर माइंस एक्ट नाइनटीन फिफ्टी टू और इसी के साथ में फैक्ट यहाँ पर बात करें तो फैक्ट्री एक्ट नाइनटीन फोर्टी एट, तो इसके अंदर इसको बीमारी डिक्लेयर किया गया है। और फैक्ट्री एक्ट नाइनटीन एटी फोर है वो बेसिकली यहाँ पर बात भी करते हैं कि किस तरीके की चीजों को लेकर चलना है, रिड्यूस कैसे करना है, कैसे आप लोग बेसिक यहाँ पर हेल्थ के बारे में ध्यान रख सकते हैं। तो इसके लिए पोर्टल भी बना रखा है ऑलरेडी, जिसको यहाँ पर सिलिकोसिस पोर्टल बोलते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ सोशल जस्टिस जो यहाँ पर इसके अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ministry of social justice and empowerment के अंदर ये इसको मेंशन भी किया गया है। तो यहाँ पर जब भी ये बहुत लार्ज स्केल पर बढ़ जाते हैं तो सांसें जो होती है वो एक तरीके से धीमी पड़ने लगती है, फीवर काफी ज्यादा है, स्किन पर रेड रेसेस वगैरह आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ईयर आप लोगों को देखने को मिलता है कई बार, और भी कई सारी दिक्कतें, थकावट, एक्सट्रीम शॉर्ट ब्रेथ, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब चेस्ट में पेन वगैरह होना स्टार्ट हो जाना, ये सारी चीजें आप लोग को देखने को मिलने लगेगी जब किसी इंसान के अंदर ये दिक्कतें रहती है। तो इसके चलते ये सारी चीजें जिनके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, कई बार इनके बारे में आप लोगों ने सुना भी होगा, पर लेकिन prevention is better than cure, अगर हम लोग ध्यान नहीं रखेंगे तो फिर दिक्कतें बढ़नी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें होगी जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। आइए अब आगे बात करते हैं, यहाँ पर जो नेक्स्ट न्यूज निकल कर आ रही है ये इंडिया और नेपाल के रिलेशन के बारे में अगर कुछ लिखने के लिए आ जाए तो वहां पर भी आप लोग यूज कर सकते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर पर्टिकुलर कुछ एरिया के बारे में, ठीक है। यहाँ पर जयनगर, इसी के साथ में बिजलापुर, इसी के साथ में इसी के साथ में बर्दी बर्दीबास, ठीक है। ये रेलवे परियोजना यहाँ पर जिसका नाम रखा गया basically J B B railway project भी आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि जयनगर, इसी के साथ में बिजलापुर और नेक्स्ट हो गया यहाँ पर यह है बर्दीबास, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये रेल लिंक है इंडिया और नेपाल के बीच में, तो इसको कनेक्ट करने की बात की जा रही है। पहले आप लोग अगर अपनी कंट्री के साथ में नेपाल का अगर मैप देखेंगे तो चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। हमारी कंट्री के साथ में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और वेस्ट बंगाल और यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा सिक्किम, ये नेपाल को टच करते हैं। सबसे बड़ा बॉर्डर बिहार टच करता है, इसको याद रखना, और दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश टच करता है नेपाल के साथ में। तो नेपाल के साथ में अगर हमारी कनेक्टिविटी अच्छी हो जाती है तो काफी लार्ज स्केल पर चीजों को हम लोग आगे लेकर भी चल पाएंगे। तो उसी के चलते यहाँ पर ये चीजें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेट जो है ये लगभग चौंतीस किलोमीटर का, ये बिहार बिहार जयनगर, इसी के साथ में नेपाल के अंदर कुर्था, ठीक है। तो यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि हिंदू पिलग्रिमेज भी है यहाँ पर। देखिए जनकपुर आप लोगों ने सुना होगा, जो जानकी बेसिकली जो राम सीता जी वाला जो बेसिकली हमारा कल्चर का पार्ट है, तो वहां से कनेक्ट कर कर आप लोग इसको देख सकते हैं। तो ये इसको कनेक्ट करने की बात की गई थी। सेकंड जो यहाँ पर सत्रह किलोमीटर का स्टैच कुर्था से यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है।
बिजलापुर तक का, ठीक है। तो ये देखने को मिलेगा और फिर इसको आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। सारा काम कौन कर रहा है यहाँ पर, तो हमारी कंट्री में Indian railway construction and limited है, ये यहाँ पर काम कर रही है, जो कि इस सब चीजों को लेकर चल रही है। इंडिया और नेपाल के बीच में कनेक्टिविटी बनाने का काम किया जा रहा है, तो इससे नेपाल को भी काफी ज्यादा फायदा रहेगा। टोटल कॉस्ट बताई जा रही है सेवन एटी फोर यहाँ पर जो भी टोटल काम यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है, जो यहाँ पर इंडिया बेसिकली देखेगी, एक तरीके से ग्रांट के तौर पर जाएगा। ग्रांट क्या होता है, किसी को दान दे देना, यानी कि रिटर्न नहीं मिलेगा, हम लोग को ग्रांट दिया जा रहा है यहाँ पर नेपाल को, ठीक है। कोंकण जो रेलवे है यहाँ पर, कोंकण जो रेलवे जो कॉर्पोरेशन लिमिटेड है वो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर चीजों को देखकर चल रही है, जिसके चलते जो भी चीजें की जा रही है नेपाल में, तो इससे बायलैटरल जो अंडरस्टैंडिंग है वो भी हमारी बढ़ेगी और दोनों कंट्री के बीच में कनेक्टिविटी बढ़ेगी, तो इससे और अच्छे लेवल पर रिलेशन हमारे पहुंचेंगे। तो एम ओ you sign किया गया था दोनों कंट्री के बीच में इलेक्ट्रिक रेल को लेकर यहाँ पर काठमांडू से रक्सौल बिहार के अंदर में, ठीक है। तो यानी कि काठमांडू से बिहार में रक्सौल के पास तक पहुंचना है। और इसी के साथ में इंडिया और जो नेपाल है उनके द्वारा भी लेटर ऑफ यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा लेटर ऑफ एक्सचेंज, ठीक है, एल ओ ई, तो ये भी साइन किया गया था। तो रेल सर्विस जो है यहां पर एग्रीमेंट दो हज़ार चार का है, जिससे चलते बायलैटरल रिलेशन इंडिया और नेपाल के कि कैसे सामान, देखिए इंसानों को भी ले जाना है और सामान फ्लाइट के ऊपर भी फोकस किया जाएगा। नेपाल जो है वो एक लैंडलॉक कंट्री है, तो इसलिए नेपाल के पास में अगर कोई सामान जाता है तो समुद्र से मान लीजिए यहां पर आकर कोई सामान उतर गया, नेपाल के पास में जाना है तो रेल के थ्रू ले जाना उसको सबसे आसान रहता है और सबसे सस्ता भी पड़ता है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके चलते यहाँ पर कई सारे लिंक और आगे डीप किए जाएंगे और नेपाल के साथ में रेलवे आप लोगों को देखने को मिलेगा। कई सारी चीजें बेसिकली हो जाती हैं अगर चीजें कनेक्ट हो जाती हैं तो फिर तो फिर तो नहीं कि एक तरीके से सोल्यूशन निकलने लगते हैं, बहुत सारी चीजों में और भी काम होने लगते हैं। तो ये बेसिक चीजें अभी आगे बढ़ बढ़कर कहां तक हम लोग चीजों को ले जा सकते हैं तो देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है क्रेडिट रेटिंग और सर्वे, यानी कि सर्वेक्षण एंड रिपोर्ट के बारे में। अभी यहां पर बात करें तो ऑल ओवर वर्ल्ड में कई सारी रेटिंग रेटिंग एजेंसी आप लोगों को देखने को मिलेगी। जैसे कि अगर बात करें मूडी हो गया, एस एंड पी हो गया, फेच हो गया, तो ये कई सारी रेटिंग एजेंसी है, ये रेटिंग देती है किसी पर्टिकुलर कंट्री को, उस कंट्री की इकोनॉमी कैसी है। उससे क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए रेटिंग दे दी कि जापान की ऐसी है, यू एस ए की ऐसी है, ठीक है, तो इसने कोई रेटिंग बता दी ए बी सी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको कल को इन्वेस्टमेंट करना है तो आप लोग रेटिंग एजेंसी के पास में जाओगे और देखोगे कैसी रेटिंग एजेंसी, अच्छा इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं। इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे आप लोग किसी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन में आप लोग को एडमिशन लेना है, ठीक है, तो आप लोग पहले उसकी रेटिंग अगर देख लो कि हाँ यार इसकी रेटिंग जो है कैसे है यहाँ पर, कैसे यहाँ से प्लेसमेंट होते हैं, कैसे यहाँ पर माहौल है, ठीक है, क्या लड़की अगर कोई एडमिशन लेना है तो यहाँ पर लड़कियों के पढ़ने लायक भी माहौल है क्या, वहाँ पता चला गुंडागर्दी चल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से चीजें देखने को मिलती हैं। तो ये सारी इस तरीके से बताती है रेटिंग एजेंसी कि हाँ ये इकोनॉमी कैसी है। तो अभी बात करें तो रेटिंग एजेंसी जो मूडी है उसके द्वारा इंडिया की जो रेटिंग एजेंसी है उसको स्टेबल बताया, ठीक है, और यहाँ पर स्टेबल बताया तो बेसिकली यहाँ पर outlook basically outlook to stable from negative, negative से स्टेबल पर ला दिया गया। और यहां पर हमारी बी ए ए थ्री, तो यहां पर इसके द्वारा ये रेटिंग दी गई है। तो बी ए ए थ्री जो है यहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, लोवेस्ट इन्वेस्टमेंट ग्रेड है, just notch above the junk, यानी कि एक तरीके से ऐसा है कि जिसमें बर्बाद नहीं होता, बर्बादी से थोड़ा सा ऊपर, यानी कि यहां पर आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ऐसा नहीं कि बर्बाद है बिल्कुल, तो जो लोवेस्ट से थोड़ा सा ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो सोवरन क्रेडिट जो रेटिंग है यहाँ पर ये इंडिपेंडेंस असेसमेंट होता है, कहने के लिए तो यू एस ए की एजेंसी है, पर लेकिन ये इंडिपेंडेंट ये माना जाता है कि अपने डिसीजन यहाँ पर सुनाती है, ठीक है। इन्वेस्टर के लिए कहाँ कहाँ पर क्या क्या रिस्क एसोसिएटेड है, पता चला इन्वेस्टर ने इन्वेस्टमेंट किया अफगानिस्तान में जाकर, वहां पर तालिबान आकर बैठ गया, तो इसलिए अफगानिस्तान की रेटिंग सबसे नीचे आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो यहाँ से एक एनालिसिस करके इंसान जा सकता है, क्योंकि जहां पर भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कोई कर रहा है जाकर अपनी कमाई वहां पर लगा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कहीं बॉन्ड में, कहीं अदर मार्केट में कोई इस तरीके से कोई इस तरीके से इन्वेस्टमेंट कर रहा है एफ डी आई के फॉर्म में, तो ये एक ओवरव्यू यहाँ पर दे देती है कि अच्छा आप लोगों के लिए ये माहौल सही है, यहाँ पर जाकर आप लोग काम कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोग मत काम कीजिएगा। तो इससे उनका जो पैसा है वो सही डायरेक्शन में लग पाता है। तो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि ये एजेंसी यहाँ पर ये बताती है कि यहाँ पर आप लोग काम कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो इसके चलते आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। आगे अगर बात करें इंडिया कंसिस्टेंसली अगर बात बात करें, ठीक है, तो बिलो एक्सपेक्टेशन रहता है नॉर्मली बात करें परफॉर्मेंस के मामले में, कई सारे रीजन आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। अभी हमारी कंट्री में कई सारे मुद्दों पर काम किया गया है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर अभी चीजें थोड़ी बढ़ रही हैं, वरना पहले काफी सारा रेड टेपिज्म हुआ करता था हमारे देश में, यानी कि इन्वेस्टमेंट तो कर दिया पर लेकिन उनको दिक्कतें काफी ज्यादा हो रही है, तो उसमें काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट किया जा रहा है। एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी काफी बड़ी चीज होती है, एक पर्टिकुलर कोई पार्ट पॉलिटिकल पार्टी उसने बहुत सारे प्रोजेक्ट चला दिए, कल को पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी, गवर्नमेंट गिर गई, दूसरी गवर्नमेंट आ गई, उसने क्या किया सारे प्रोजेक्ट खारिज कर दिए, बोले कि अब दो परसेंट हमारा रखना अगर शेयर तो हम लोग मानेंगे, ठीक है, यानी कि एक तरीके से घूस लेने वाली बात है। तो जी डी पी ग्रोथ जो है, इन्फ्लेशन कैसा है, गवर्नमेंट जो है वहां पर कैसे है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कैसी है, रूल ऑफ लॉ कैसा है, करप्शन में कैसा है वो country, ease of doing business में कैसा है, सोवरेन डिफॉल्ट हिस्ट्री उसकी कैसी है, ऐसा तो नहीं कि बर्बादी होती रहती है बार बार यहाँ पर, ठीक है, वो सारी चीजें। तो इंडिया की जो एबिलिटी है टू पे एक तरीके से यहाँ पर, ठीक है, तो बोला जा रहा है कि एक्सट्रीमली अगर बात करें यहाँ पर extremely low foreign currency denomination में जो डेप्ट है सोवरेन अगर बात करें उसके बारे में, तो यहाँ पर एक तरीके से comfortable size of foreign exchange आप लोगों को देखने को मिल जाता है। शॉर्ट टर्म डेट यहाँ पर प्राइवेट कंपनी के थ्रू, ठीक है, तो इंडियन सोवरेन जो है और इसी के साथ में नॉन सोवरेन जो एक्सटर्नल डेप्ट है, ठीक है, तो ये आप लोगों को हमारी कंट्री में देखिए एक तरीके से ऐसा नहीं है बहुत अच्छी चीजें और बहुत बुरी चीजें हैं, तो एक बैलेंस आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इन चीजों का। ऐसा नहीं कि हमारी कंट्री बर्बाद हो रही है, फॉरेक्स रिजर्व भी अच्छा खासा है हमारे देश के पास में, ठीक है, और कहीं से हम लोग कुछ लोन वगैरह ले रहे हैं तो उसको आसानी से पे भी कर पा रहे हैं, तो इसलिए हमारी कंट्री जो है वो एक स्टेबल है। ऐसा नहीं कि आज के डेट में श्रीलंका की तरीके से, श्रीलंका जैसे चाइना के हाथों एक तरीके से एक नहीं बिका हुआ बैठा हुआ है, ठीक है, तो कैसे काम चलेगा, तो वो वाली चीजें हैं यहाँ पर। इसी के साथ में बात करें इंडिया की अगर फिस्कल पॉलिसी के बारे में बात करें तो ये भी कहीं ना कहीं ग्रोथ और डेवलपमेंट की ओर चलती है, ठीक है, तो एक तरीके से बेस्ड ऑन सब्जेक्टिव और सोवरेन क्रेडिट रेटिंग के बेस पर, तो यहाँ पे भी आप लोग बोल सकते हैं कि इंडिया का जो है अच्छी चीजें आप लोग को देखने को मिल जा रही है, तो इसके बेस पर एक स्टेबल इकोनॉमी का दर्जा हमारी कंट्री में आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में सोवरेन क्रेडिट रेटिंग जो है वो यहाँ पर बेसिकली और भी कई सारी की क्राइसिस फ्यूचर में क्या है वो सारी चीजें, ठीक है, तो किस तरीके से देखिए बात एक यही है बस कि यहाँ एक ओवरऑल बता देता है कि क्या क्या चीजें है ताकि चीजों को सुधारा जा सके, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिए। क्वेश्चन बताइए छोटा सा, हमारी कंट्री क्या कोई क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, अगर हाँ तो उसका नाम बताइए, ओके। तो ये थी कुछ बातें, I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा लेक्चर को। अब बात कर लेते हैं, सबसे पहले एक मोटिवेशनल कोट देखी जो कि A P J Abdul Kalam sir ji से रिलेटेड थी। इसके बाद में दो इंपॉर्टेंट दे, देख देखें यहाँ पर एनेस्थीसिया और इसी के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर ये स्पाइन से बात की, ठीक है, जो रीढ़ की हड्डी होती है, तो इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। तो लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, अगर किसी को स्टैंड देखना है तो देख लेना, अगर आप लोगों को लगता है कि वो लेना चाहिए पहले देख लेना एक बार, अगर लगता है लेना चाहिए तो ही लेना। अगर ऐसा कि दो चार घंटे बस लैपटॉप के सामने बैठे तो कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। उससे ज्यादा अगर बैठ रहे हैं, मतलब पाँच से छह घंटे से ज्यादा अगर हो जा रहा है, पाँच छह घंटे करीब, ठीक है, तो जरूर लेना। मतलब मतलब थोड़ा सा लगे कि हाँ क्यों ये ना कि आगे चल के पेन होने लगे, तो उससे ज़्यादा बेटर है कि prevention is better than cure, ठीक है। तो लिंक प्रोवाइड करा दूंगा इस वीडियो के नीचे, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर ये यहाँ पर बात की जा रही है इंडियन स्पेस एसोसिएशन के बारे में जाना डिटेल में, एन जी टी के बारे में काफी डिटेल में समझा, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर बेसिकली पॉलिथीन प्लास्टिक वगैरह के बारे में बातें जानी, एक पर्टिकुलर फिश के बारे में बात जानी, एक बीमारी के बारे में डिटेल में समझा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोगों ने जो इंपॉर्टेंट न्यूज यहाँ पर देखी, इंडिया और नेपाल के रिलेशन के बारे में हम लोगों ने बातें की, और नेक्स्ट हम लोगों ने क्रेडिट रेटिंग के बारे में बातें की। तो ये सारी चीजें हम लोगों ने देखी। अब क्वेश्चन है, इनके आंसर आप लोग दे पाएंगे आसानी से। इसका थीम आप लोगों को यहाँ पर बतानी है और I P S I P I S P A इसकी फुल फॉर्म बतानी है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर किसके साथ में मिलकर काम किया जा रहा है, साइन, ये बेसिकली अटल जो इनोवेशन मिशन है इसके तहत ये बताना था आप लोगों को। किसके द्वारा ट्रिब्यूनल को बेसिकली एक यूनिक पोजीशन में बोला गया है। इसी के साथ में ई पी आर क्या है ये बताइए, कब तक बोला गया कि हंड्रेड परसेंट ये कलेक्शन का टारगेट इनका होना चाहिए जो भी पॉलिथीन प्लास्टिक वगैरह यूज करते हैं, ये बताना है। नेक्स्ट यहाँ पर ये सिलिकोसिस के बारे में बात की थी, तो कौन से एक्ट है, कब के हैं बताइए, कौन से डिपार्टमेंट के अंदर इसका पोर्टल चलता है ये बताना है, ठीक है। आइए थोड़ा सा यहाँ पर अभी रिवीजन भी आप लोगों को करा देता हूँ ताकि आप लोग चीजों को याद रख सकें। International day of rural women के बारे में बात की थी तो थीम बतानी है। वर्ल्ड स्टूडेंट डे के बारे में बात की थी, इसकी थीम आप लोग को बतानी है। National Aeronautics and Space Administration के बारे में बात की थी तो यहाँ पर इसके द्वारा एक मिशन लॉन्च किया गया, बताइए इसके बारे में कौन सा है। इसी के साथ में यहाँ पर एक जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस और नेपच्यून को एक और नाम से पुकारा जाता है, वो नाम आप लोगों को बताना है। नासा का जो स्पेस प्रोब है उसके बारे में हम लोगों ने बात की थी, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर ये बताना है कौन सा है जो कि यहाँ पर लास्ट मिशन जो कि जुपिटर के लिए छोड़ा गया था, ये डिस्कस किया था। जावियन गिबन के बारे में बात की थी, कौन सी कंट्री में इसको प्रोडक्शन करने की बात की जा रही है। गैलीलियो, जिसको गिलियो जो हम लोगों ने डिस्कस किया था, जिसको गुडची भी बोलते हैं, कौन सी मिनिस्ट्री ने बोला ये सेफ है यूज करने के लिए, ये बताना है। सैंडलवुड इंडिया का कौन सा है चंदन, जिसका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। कौन सा केस था जिसमें बोला कि नेशनल जो कैपिटल रीजन में खासकर एयर क्वालिटी को सही रखना है, तो ये क्वेश्चन आंसर राइटिंग में भी आप लोग यहाँ पर इनको कुछ जो है यूज कर सकते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं, थीम है यहाँ पर बिल्डिंग रूरल, जो एक तरीके से building rural women resilient in the wake of COVID nineteen, यानी कोविड नाइनटीन के ध्यान में रखते हुए कुछ ऐसा स्टेब्लिशमेंट करना है ताकि चीजें सही डायरेक्शन में चलती रहे। Learning for people planet and prosper prosper peace, ठीक है। तो ये यहाँ पर वर्ल्ड स्टूडेंट डे की थीम आप लोग को देखने को मिली। ल्यूसी है यहाँ पर ये पर्टिकुलर जो नासा से रिलेटेड, मैंने नासा का जो है तो ल्यूसी है जो नासा यहाँ पर छोड़ा है जुपिटर के टोर्जन एस्टेरॉयड के लिए, ठीक है। एस्टेरॉयड किस किस के बीच में आता है मैंने डिस्कस किया था, बताइए कौन कौन से जो है उनके बीच में एस्टेरॉयड आप लोग को देखने को मिलता है, और कूपर के बारे में बताइएगा वो कहां पर है, ठीक है। गैसियस जो जोवियन इनको बोलते हैं बेसिकली, जूनो याद रखिएगा, जूनो नासा के द्वारा लास्ट छोड़ा गया था। इंडोनेशिया में जावियन गिबन जिसके बारे में डिस्कस किया था, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा बोला गया गिलोय को आप लोग यूज कर सकते हैं। इसी के साथ में बात की थी हम लोगों ने यहाँ पर, ये था सेंटलोम एल्बम, ठीक है, S A N T A L U M, तो जिसको हमारी कंट्री का सैंडलवुड यानी कि चंदन है, ठीक है। इसी के साथ में M C Mehta versus Union of India का केस था जो कि एयर क्वालिटी के बारे में बात कर रहा था, ओके।
तो ये था आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूँ आप लोगों ने इसको एंजॉय किया होगा। अगर रियलिटी में एंजॉय किया तो फीडबैक देकर जरूर जाना। वीडियो को डिसलाइक करना अगर पसंद नहीं आ रहा, पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं आप लोग। वीडियो में टेन में से कितने मार्क्स आप लोग दोगे ये भी आप लोग बता सकते हैं। पीडीएफ जाकर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे आप लोग को मिल जाएगा। और अपना ध्यान रखिए, आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक बैग वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है, ठीक है। तो खुश रहिए यार, वो नहीं कहते मौज लो रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो। तो अपना ध्यान रखिए और हमेशा खुश रहिए, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करें यार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।